दोस्तों, sarkari bharti में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए एक गुड न्यूज़ है, भारतीय रिजर्व बैंक की तरफ से एक वैकेंसी आई है, reserve bank of india. ठीक है, वो टोटल जो पोस्ट है, ये नोटिफिकेशन है, इसका Official Website यहाँ आप देख सकते हो। ठीक है, ये पाथ है डायरेक्टली, और इसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप भी चेकआउट कर सकते हो। ठीक है, तो टोटल 950 पोस्ट आई हैं, बहुत ज़्यादा वैकेंसी है। ठीक है, और पोस्ट का नाम है जो है असिस्टेंट। ठीक है, तो बहुत अच्छी वैकेंसी है आपके लिए। इन सब चीज़ों के बारे में हम देखते हैं एक बार, पूरी डिटेल्स में समझते हैं कैसे क्या होगा। और सबसे बड़ी चीज़ है प्री और मेंस वाली सारी जो एग्ज़ाम्स की डेट है, सारी चीज़ें इसमें दिया हुआ है। ठीक है, बाकी Official Website है यहाँ पे, ये वाला जो मैंने ऑलरेडी खोल के दे रखा है, ये यहाँ पे ये इसका जो है नोटिफिकेशन यहाँ से क्लिक करके आप देख सकते हो। ठीक है, तो इसके बारे में चलिए पूरी नोटिफिकेशन के बारे में अच्छे से समझते हैं। और मुझे लगता है कि जो है बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, और आप फटाफट इस फॉर्म को भर दीजिएगा। और इसमें एग्ज़ाम के पैटर्न भी बहुत ही इजी हैं, मैं दिखा देता हूँ आपको, एक एक करके दिखाऊंगा। तो चलिए, यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़, पहली चीज़ है कि ये आज देख सकते हो मेरे कंप्यूटर में यहाँ पे सत्रह तारीख है, तो वेबसाइट का लिंक ओपन हो चुका है सत्रह से, और ये आठ जो है मार्च दो हज़ार बाईस तक चलेगा। ठीक है, आप फॉर्म भर सकते हो। और यहाँ पे देख सकते हैं payment of exam examination fees, ये ऑनलाइन होगा, ये सत्रह दो से जो है आठ तीन दो हज़ार बाईस तक। अच्छा, ये प्री और मेन की मैं बात करूँ, जो प्री एग्ज़ाम होगा और जो मेन एग्ज़ाम होगा ये मार्च छब्बीस सत्ताईस दो हज़ार बाईस, और जो मेंस वाला है ये मई में ही होगा। ठीक है, अभी डेट डिक्लेयर नहीं हुआ है, बट जो है डिक्लेयर हो जाएगा। ठीक है, उस टाइम तक। ठीक है, प्री जब आप एग्ज़ाम दोगे उस टाइम तक डिक्लेयर हो जाएगा। ठीक है, और और नीचे आ लेते हैं, जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो देख लेते हैं। बाकी अब मैं ये लिंक आपको जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहाँ से क्लिक करके यहाँ पे आके एक बार चेकआउट भी कर लेना आप लोग। ठीक है, अच्छा, ये सारे स्टेट हैं, आप देख सकते हो ऑफिसेस हैं इनके, और कैटेगरी वाइज दिया गया है कौन कौन सी क्या चीज़ें कितनी वैकेंसी किन किन कैटेगरीज में दी हैं, जैसे एसटी में हो गया, ओबीसी में हो गया, जनरल में हो गया। टोटल जो है 950 वैकेंसी है, तो ये सोच लो अलग अलग जो है स्टेट को डिवाइड भी किया हुआ है। ठीक है, आप अपने लैंग्वेज के हिसाब से भी चूज़ कर सकते हो। ठीक है, इसमें न्यू दिल्ली हिंदी वालों के लिए है, अभी दिखाएंगे आगे चल के। तो थोड़ा सा और नीचे आते हैं, इंपॉर्टेंट चीज़ें जो हैं वो चीज़ें हम देखेंगे। ओके, थोड़ा सा और नीचे आ जाएं, ये तो बस एक इंस्ट्रक्शन के तौर पे दिया रहता है। ठीक है, इसको आप अच्छे से पढ़ लेना। बाकी इनके तो हाँ, ये देखिए एग्ज़ाम के पैटर्न देख लो आप। ठीक है, एग्ज़ाम के पैटर्न आप यहाँ पे देख सकते हो, प्री और मेंस के लिए क्या एग्ज़ाम के पैटर्न है। यहाँ पे देख सकते हो कि इंग्लिश लैंग्वेज numerical ability, reasoning ability, ये तीन चीज़ें जो है आपको पूछी जाएंगी एग्ज़ाम में। और टोटल नंबर होंगे तीस, ठीक है, और नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस होंगे थर्टी इंग्लिश में, और नंबर ऑफ़ क्वेश्चंस होंगे जो है न्यूमेरिक एबिलिटी में थर्टी फाइव, ठीक है, और रीजनिंग एबिलिटी में थर्टी फाइव, ठीक है। तो ओवरऑल देखा जाए तो नंबर ऑफ़ क्वेश्चन हंड्रेड बनेंगे और जो है मैक्सिमम नंबर जो है आपके सौ नंबर के होंगे और आपको जो है साठ मिनट का टाइम दिया जाएगा, ठीक है। साठ मिनट में ये सारी चीज़ें आपको करनी है, ठीक है, प्री में। और अगर मेंस में आप देखो, मेंस में मल्टीपल चॉइस होते हैं, ठीक है, टेस्ट रीजनिंग के और test of English language, test of ये सारी चीज़ों को मिला के आप देख सकते हो। कंप्यूटर नॉलेज, जनरल अवेयरनेस, यानी जीके से इस इसमें जीके का क्वेश्चन जो है नहीं पूछ रहा है, ठीक है, इसमें मेंस में आपको पूछेगा। टोटल 200 नंबर के होंगे, ठीक है, और ये टोटल 200 नंबर के होंगे, 200 प्रश्न होंगे आपके, और आपको 135 मिनट जो है मिलेगा इस एग्ज़ाम के लिए, ठीक है, मेंस में। और आप देख सकते हो कि यहाँ पे चूज़ करने के लिए the office wise local language यहाँ पे आप देख सकते हो, स्टेट वाइज जो दिया रहता है, तो यहाँ पे गुजराती है, कन्नड़ा है, हिंदी है, ठीक है, तो आप अपने हिसाब से चूज़ कर लेना फॉर्म भरते हुए सारी चीज़ों को, ठीक है। और थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं, इम्पॉर्टेंट। अच्छा, ये देख सकते हो यहाँ पे assistant will draw starting basic pay इनका जो है आप देख सकते हो बीस हज़ार सात सौ पर मंथ इन स्केल है इनका, ठीक है, बीस हज़ार सात सौ के हिसाब से ये सारी चीज़ें बहुत अच्छा है ये आपके लिए, ठीक है, अपॉर्चुनिटी, और पैसा भी इसमें अच्छा मिल रहा है आपको, आप देख सकते हो ये सारी चीज़ें। और मैं नीचे आता हूँ और थोड़ा सा देख लेते हैं। अच्छा, ये जो है रिक्रूटमेंट ऑफिस है, ये इनके ईमेल आईडीज़ हैं, ये सपोर्ट के लिए आप देख सकते हो। थोड़ा सा और नीचे आए, ठीक है, ये कैसे अप्लाई करना है ये चीज़ें यहाँ पे बताया कि आपको जो है ऑनलाइन ऑनलाइन ही सारी चीज़ें अप्लाई करनी है। और इसकी फ़ीस आप लोग देख लो यार, जो है चार सौ पचास रुपये O B C general E W S candidate examination fees होगा चार सौ पचास रुपये, या पचास रुपये for S T S C S T वालों के लिए होगा, ठीक है। तो ये चार सौ पचास रुपये आप लोगों की फ़ीस जो है लगेगा इन इन सारी कैटेगरीज़ के लिए, ठीक है। चलो और थोड़ा सा नीचे आते हैं और इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं इनका क्या है। ये एक बार एक बार पूरा पढ़ने बैठो तो पूरा टाइम ही निकल जाएगा, बहुत टाइम, ठीक है। जो मेन मेन इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो देखना बहुत ज़रूरी है। फोटोग्राफ, इमेज, सिग्नेचर, ये सब अपना रखे। जैसे फॉर्म ऑनलाइन भरते हैं वो सारी सारी चीज़ें हैं कि फॉर्म आपको उस तरह भरना है।
अच्छा, एक चीज़ और है, यहाँ पे मैंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात जो है मैंने नहीं की है, मैं सर्च करके यहाँ पे कर देता हूँ। देखो एजुकेशन नॉर्मल है, बिल्कुल बिल्कुल नॉर्मल। यहाँ पे आप देख सकते हो एजुकेशन क्वालिफिकेशन में यहाँ पे लिखा है at least bachelor bachelor degree in any discipline with maximum पचास परसेंट होना चाहिए आपको, ठीक है। पचास परसेंट आपके ग्रेजुएशन में आपका आया हुआ हो, आप आराम से भर सकते हो, ठीक है। और एज वाइज की देख लें, यहाँ पे एज एज के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे एज वाला एज वाइज मुझे दिखा नहीं। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे एज जो दिया है बिटवीन ट्वेंटी एंड 28 ईयर्स, यानी 20 से 28 साल तक के लिए आप लोग भर सकते हो जनरल कैटेगरी। बाकी रिलैक्सेशन आपको मिलेगा यहाँ पे, जो भी एस सी एस टी वालों हैं ये सारी चीज़ें मिलेगी, लेकिन मैक्सिमम एज जो है अट्ठाईस अट्ठाईस साल जो है जनरल वालों के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है आप लोगों के लिए, बहुत बढ़िया है। प्री मेंस एग्जाम है, प्री में बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आप लोगों से ज़्यादा नहीं पूछे जा रहे हैं। मेंस में थोड़ी सी तैयारी आप कर लोगे तो अच्छे से निकाल सकते हो, ठीक है। कंप्यूटर का नॉलेज आप एग्जाम देते ही चले आ रहे हो, ठीक है। कंप्यूटर के सारे क्वेश्चंस आपको मैक्सिमम पता ही होंगे। बाकी थोड़ा सा रीजनिंग मैथ, क्योंकि बैंक का बैंक का एग्जाम है तो थोड़ा रीजनिंग और मैथ वाली चीज़ें आएंगी ही आएंगी, तो थोड़ा इस पर फोकस कर लेंगे, आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। तो इस पर और सारी स्ट्रेटजी प्लान Syllabus वाइज जो है वीडियोज़ इस पर आती रहेगी। तो अगर आप इस चैनल पर नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इसी जो है एग्ज़ाम गवर्नमेंट एग्ज़ाम रिलेटेड जो है वीडियोज़ जो मैं इस पर डालता रहता हूँ, प्लान वाइज स्ट्रेटजी वाइज। और अभी तक जो है आप लोगों ने Telegram चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर लो। वहाँ पे डेली बेसिस पे क्वीज़ और पीडीएफ जो है बिल्कुल आप लोगों के लिए फ्री में प्रोवाइड की जाती है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में यही तक। अगर आप, अगर आपके पास कोई जैसे ऐसी कोई जानकारी आप लेना चाहते हो तो आप कमेंट करके सारी चीज़ें पूछ सकते हो, मैं आपको जो है तुरंत रिप्लाई दूंगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.